नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है, आज मैं ये कुपसुरसा लेदी शू लाई हूँ, ये जुती छे नमबर पैर के लिए है, ये डिजाइन मेरी एक व्यूवर ने मेरे पास भीजा था, और मुझे बताने के लिए कहा था, तो आज मैं उनकी फर्माईश पूरी कर रहे हूँ, ये शू दोनों पैर में एक ही जैसा बनेगा, यदि आपको मेरा ये डिजाइन अच्छा लगे, तो कृपया आप इसे लाइक कीजेगा, आपने फ्रेंट्स और फैमिली में शेयर कीजेगा, तो चलिए फ्रेंट्स हम बनाते हैं, इसके लिए मैंने बर्दमान का नार्मल गुल और दस नमबर की सलाई लिए हैं, दस नमबर की सलाई पर हम पचास डिजाइनर फंदे डाल देंगे, डिजाइनर फंदो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप देख लिजएगा, अब हम इसे आठ लाइन उल्टा उल्टा बुनेंगे, याने सामने से भी उल्टा और पीछे स तो आठ लाइन का बॉर्डर बना के मैं आपको दिखाते हूं, तो देखिए फ्रेंट्स हमने आठ लाइन बुन लिया है, जिससे चार उल्टे फंदो की धारियां सामने से और चार पीछे से आ गए हैं, और ये हमारा नाइन्थ रू है, तो नाइन्थ रू में हम 31 फंदे, 31 स्टीचेज हम उल्टा बुनेंगे, हमें 31 स्टीचेज उल्टा बुनने हैं, तो हमने 31 स्टीच को उल्टा बुन लिया है, अब इधर की तरफ 19 फंदे रह गया है, और हम अब यहीं से पलट जाएंगे, और अब हम सिर्फ 12 फंदो को, पहले फंदे को हमने ऐसे परल वाइस लाइज जाला और उनको वापस अपनी तरफ कर लिया, तो ये एक फंदा हो गया, 11 फंदो को हमें और बुनना है, एक, ये दो हो गया, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तो ये तोटर हो गया 12 फंदे, चार, आठ, और बारा, अब हमें इधर की तरफ भी 19 फंदे रह गया हैं, जिनने हमें छोड़ देना है, अब सिर्फ हम इस 12 फंदो को ही बुनेंगे, तो पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाइज डालेंगे, उनको अपनी और करेंगे, इस साइड में 11 फंदे बचे हैं, तो उन्हें हम उल्टा बुलने लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, और 11, अब फिर हम पलट जाएंगे, पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाइज डालेंगे, उनको घुमा कर अपनी और लाइएंगे, और देखिए, 11 फंदे हमारे हैं, तो उन्हें हम उल्टा बुलनेंगे, फिर हम सामने की तरफ हैं, देखिए, हमने चार लाइन बुना है, तो ये दो उल्टे फंदो की धारी आ गई है, हमने चार लाइन बुना है, तो दो उल्टे फंदो की धारी आ गई है, तो हमें इसी तरह 18 फंदो की धारी चाहिए, दो हमारे हो गए हैं, और 16 और हमें बनाना है, तो 16 धारी बना के मैं आपको दिखाते हूँ, तो देखिए, फ्रेंट्स, 18 लाइन बनके त्यार हो गया, देखिए, चार लाइन, चार धारी का ये बडर, फिर, दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदर, सोला और 18 धारी, ये हमारा कम्प्लीट हो गया है, तो अब हम इस धागे को यहीं काट देंगे, हम यहां से फंदे उठाना शुरू करेंगे, देखिए, हमारी सीधे फंदो की ये जो धारी गई है, यही से हम प्रतेक से एक-एक फंदे उठा लेंगे, अब अहां पर हम अपना ये धागा अटाच करेंगे, एक प्रतेक फंदे में ऐसे हम सलाई डालेंगे और एक उठा ल और इसे हम ऐसे लपेटते जाएंगे तो चार छे आठ दस बारा चौदा सोला और अठारा तो हमने अठारा फंदे उठा लिए अब हम इन अपनी तरफ करेंगे इन बारा फंदों को भी हम बुन लेंगे हमने बारा फंदों को बुन लिया अब हम इधर से भी अठारा फंदों को उठा लेंगे हमने देखे 18 पंदों को उठा लिया है दो छार छे आठ दस बारा चौदा सोला और अठारा इस एक फंदे को भी गिरा देंगे एक फंदा हम यहां जो जगा बचा यहां से उठाएंगे तो इन 18 फंदों को हम बुन लेंगे और यहां से हम एक फंदा उठा लेंगे अब इस सलाई को अटाएंगे अब देखिए जो हमारे हमने इधर 19 फंदे छोड़े थे उन्हें भी हम उल्टा बुन लेंगे रॉंग साइट से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे तो देखिए फ्रेंट्स यह कुछ इस तरह बन के त्यार हुआ है पचास फंदे थे 18 फंदे इस साइट से हमने उठाया और 18 फंदे इस साइट से उठाया यानि कि 36 फंदे एड हो गए पचास फंदे थे और 36 फंदे एड हो गए तो टोटल हो गए 86 तो अब हम फिर सामने की तरफ हैं और हम इसे दो पार्ट में करेंगे तो हम 43 फंदों को उल्टा बुन लेंगे तो देखिए फ्रेंट्स हमने 41 फंदों को 41 फंदों को उल्टा बुन लिया अब हमें 2 फंदों को और बुनना है तो यह 42 फंदा है ता इसमें हमने एक बार बुना और फिर ऐसे घुमा कर एक बार और बुनेंगे और यह 43 फंदा है इसे हम उल्टा बुनेंगे और अब हम यही से लोट जाएंगे पहले फंदे को ऐसे नीट sum लएज डालेंगे अब हम दूसरा sli अले लेते है तो पहले फंदों को ऐसे नीट वाइस जा लेंगे उन घुमा के वापस अपनी हो लाएंगे और सभी फंदों को यहाँ पे हमने एक फंदा बढ़ा लिया है सभी फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे तो 43 फंदे थे यहाँ पर एक फंदा हमने बढ़ाया तो हो गया 44 सबी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे तो हमने 44 फंदों को उल्टा बुन दिया अब हम फिर सामने की तरफ हैं तो इन 44 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और फिर रॉंग साइट से भी उल्टा बुनेंगे तो दो लाइन मैं बुन लेती हूं फिर आपको दिखाते हूं तो हमने दो लाइन कंप्लीट कर लिया देखें यहाँ पर दो धारियां आ गए मैं बुनने से दो धारिया गए अब हम फिर सभी फंदों को सीधा बुनेंगे mentions सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे लास्ट के दो फंदों को छोड़ कर तो मैं फंदों को उल्टा बुन ले रहे हूं तो आपको दिखारे हूं तो देखिए friends मैंने सबी फंदों को उल्टा बुल लिया last के दो फंदे रह गए हैं तो अब ये second last में हम दो बार बुलेंगे एक बार उल्टा बुला फिर इसको ऐसे घुमाया और फिर एक बार और उल्टा और last फंदे को भी हम उल्टा बुलेंगे यानि यहां पे हमने फिर एक फंदा बढ़ा दिया है तो हमारे दो फंदे बढ़ गया रॉंग साइट से हम पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई डालेंगे उनको अपनी ओर करेंगे शेज सभी फंदों को उल्टा बुलेंगे अब देखिए तीन धारियां कम्प्रीट हो गई है हम फिर सामने की तरफ आ गया है तो हम फिर दो लाइन उल्टा उल्टा बुनेंगे नार्मली उल्टा बुनेंगे हमें कुछ नहीं करना है जितने फंदे हैं उनको सामने से उल्टा बुनेंगे और फिर पीछे से उल्टा बुनते हुए वापस आजाएंगे तो इतना बुन के मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रैंस चार धारी complete हो गई है यानि 8 लाइन बुना जा चुका है और ये 9th row है तो फिर हम इस लाइन में एक फंदा यहां पे दूसरे फंदे पे बढ़ाएंगे पहले हमने 1st row में बढ़ाया 3rd row में हमने नहीं बढ़ाया फिर 5th row में बढ़ाया 7th row में हम नहीं बढ़ाएंगे फिर इस 9th row में हम बढ़ाएंगे तो ये हमारा 5 धारी है और हम 7 धारी बनाएंगे तो पहले धारी में हमने बनाया फिर तीसर धारी में ये 5 धारी जा रहा है तो हम इस पर बनाएंगे और फिर 7 धारी में यानि कि चार फंदे हम इधर बढ़ा लेंगे तो मैं इतना करके आपको दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंट्स ये हमारी सात्वा धारी कंप्लीट होने जा रही है तो चार छे और ये साथ और लास्ट के दो फंदे बचे हैं यानि इसमें भी हम एक से दो फंदे बढ़ाएंगे दूसरे वाले फंदे में हम दो बार बुनेंगे एक बार उल्टा बुन दिया फिर इस फंदे को ऐसे घुमाया और फिर एक बार और उल्टा फंदा बुन दिया लास्ट फंदा उल्टा तो हमने चार फंदे बढ़ाए एक पहली धारी में फिर तीसरी धारी में फिर पांचमी धारी में और ये सातमी धारी में यानि तेरह वे लाइन में अब हम रॉंग साइट से हैं और पहले फंदे को हम ऐसे नीट वाइस लाइड आलेंगे उनको अपनी और करेंगे और शेस फ अलग होने के बाद से यह हमारा 14 लाइन चला है तो हमने 14 लाइन कम्प्लीट कर लिया अब यह हमारा 15 लाइन है और अब हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे अब हम फंदों को उल्टा नहीं बुनेंगे बलकि सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे तो हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया अब हम रॉंग साइड में हैं तो हमने 4 फंदों को बढ़ाया था अब उन चार फंदों को हम घटा लेंगे दो दो फंदों को एक साथ लेंगे दो का एक किया उल्टा बुनते हुए फिर इस फंदे को हमने 22 लाई में चलाया नेक्स फंदे को साथ लिया दो का एक किया दो हो गया तीन चार तो हमने चार फंदों को घटा दिया, अब 6 फंदों को हम उल्टा बुनेंगे अब हम 6 लाइन आगे से सीधा और पीछे से उल्टा बुनेंगे यानि प्लेन बुनेंगे तो 6 लाइन और बुनके मैं आपको दिखाते हूँ तो हमने 6 लाइन प्लेन बुन लिया यानि आगे से सीधा और पीछे से उल्टा अब हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे तो हमने सभी फंदों को उल्टा बुन लिया अब हम रॉंग साइड में हैं और रॉंग साइड में भी हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे तो हमने रॉंग साइड से भी सभी फंदों को उल्टा बुन लिया अब देखिए फ्रेंट्स ये जो हमने घटाया था अब ये लगभग उसके बराबर हो गया है तो अब हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे फंदों को बाइंड ओफ कर देंगे दो फंदों को लिया पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चड़ा दिया एक एक फंदों को हम उल्टा बुनते जाएंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चड़ाते जाएंगे उल्टा बुना पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चड़ा दिया नेक्स्ट फंदा उल्टा बुना, पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चढ़ा दिया, तो इसी तरह करते हुए हम सभी फंदो को bind off कर देंगे, तो फंदो को bind off करके मैं आपको दिखाती हूँ, तो हमने सभी फंदो को bind off कर दिया, अब इस फंदे को हम थोड़ा बड़ा करेंगे और इसके अंदर से हम गोले को निकाल देंगे, और इसे हम कसलेंगे, धागे को थोड़ा लंबा काट देंगे, क्योंकि इससे हमें सिलाई करनी है, अब देखिए फ्रैंस, हमारा आधा पोर् पोर्षन त्यार हो गया है, अब हमें इस साइड भी इसी तरह बुढ़ना होगा, तो हम यहाँ पे फंदे को अटेस्ट करेंगे, तो हमने फंदे को अटेस्ट कर लिया, अब हम, पहले फंदे को ऐसे नीट वाइस बुनेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, अब आपको याद होगा कि इधर हमने एक फंदा पढ़ाया था पहले लाइन में, तो हम इसको एक से दो कर लेंगे, हम दूसरे वाले फंदे को दो बार बुनेंगे, एक बार हमने उल्टा बुना, फिर इसी फंदे को घुमा कर एक बार और उल्टा बुना, अब शेस फंदो को हम उल्टा बुन लेंगे, रॉंग सैट से भी हम सभी फंदो को उल्टा बुन लेंगे, अब यह हमारा तीसरा लाइन है, तो तीसरे लाइन में हमें फंदा नहीं बढ़ाना है, फिर पांचवे लाइन में फंदा बढ़ाना है, तो हमने पहले लाइन में बढ़ाया, दूसरे लाइन हमने उल्टा बुन लिया, तीसरे लाइन में हमें फंदा नहीं बढ़ाना है, तो इस लाइन में हम पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई डालेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे, सभी फंदों को उल्टा बुलेंगे, और रॉंग साइड से भी हम सभी फंदों को उल्टा बुलेंगे. तो देखिए फ्रैंट्स, ये दो धारी बन गई, यानि की चार लाइन कम्प्लीट हो गया, अब ये पांचवा लाइन है, तो पहले फंदे में ऐसे नीट वाइस लाई डालेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, अब इस लाइन में हमें फंदे बढ़ाने हैं, तो दूसरे फं इसी फंदे में एक बार और उल्टा बना, तो दूसरे फंदे से हमने एक से दो फंदे कर लिया, शेस फंदो को हम उल्टा बनेंगे, और रॉंग साइट से भी हम उल्टा बनेंगे, तो हमने पहले फंदे में, पहली लाइन में फंदा बढ़ाया था, फिर पाचवी लाइन में हमको बढ़ाना है एक एक लाइन को छोड़ के हमें फंदा बढ़ाना है हमने पहली लाइन में बढ़ाया तीसरी लाइन में हमने नहीं बढ़ाया पांच वी लाइन में बढ़ाया सात्वी लाइन में हमें नहीं बढ़ाना है नवी लाइन में बढ़ाना है ग्यार्वी ला तो मैं चौदा लाइन कम्प्लीट करके आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंड साथ धारी बनके त्यार हो गया है यानि चौदा लाइन हमने बुन लिया है साथ उल्टे फंदों की धारियां सामने से भी आ गए है और साथ पीछे से भी आ गए है और पहले तीसरे पाचवे और साथवे धारी में हमने चार फंदे बढ़ा दिये तो 43 फंदे थे और चार फंदे बढ़ने से 47 फंदे हो गए तो अब हम इस लाइन में सभी फंदे सीधे बनाएंगे और जो चार फंदे हमने बढ़ाये थे उन्हें हम वापस घटा देते एक घटाया दो तीन और चार फंदे हमने घटा दे अब हम आठ लाइन प्रेन बुनेंगे यानि सामने की तरब से सीधा और पीछे की तरब से उल्टा तो आठ लाइन बुन के मैं आपको दिखाते हूँ तो देखे फ्रेंट हमने आठ लाइन कम्प्लीट कर लिया और ये अभी हमारा इसके बराबर ने हुआ है तो अब हम सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे आठ लाइन प्रेन बुनने के बाद ये हमारा नुवा लाइन है इस लाइन में हम सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे और रॉंग सैट से भी सभी फंदो को उल्टा ही पुनेंगे तो हमारा देखे दो लाइन कम्प्लीट हो गया और इसे ऐसे मोड़े तो ये इसके बराबर हो गया है तो अब हम इस लाइन में सबी फंदों को क्लोज कर लेंगे पहले फंदे को ऐसे ने ट्वाइस लिप किया उन अपनी ओर किया नेक्स फंदे को उल्टा बुना पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चढ़ा दिया नेक्स फंदे को उल्टा बुना इसी तरह करते हुए हम सभी फंदो को बाइंड ओफ कर लेंगे तो मैं बाइंड ओफ करके आपको दिखाते हूं तो हमने सभी फंदो को क्लोश कर लिया है अब धागे को थोड़ा लंबा काटेंगे क्योंकि हमें इसकी सिलाई करने है देखिए फ्रेंड्स यह कुछ इस तरह बनके तयार हुआ है अब देखिए फ्रेंड्स मैंने सुई में धागा डार लिया अब यह जो हमने चार फंदे घटाय थे इसको ऐसे हम फोल्ड करेंगे और इसे सिलेंगे अब इसे हम काट देंगे इसी तरह हम दूसरे साइड भी इस साइड भी हम सिलेंगे अब इसे साइड भी हम सिल लेंगे अब इसे साइड भी हम सिलेंगे इसे साइड भी हम सिलेंगे झाल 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 झाल